Hello friends, welcome to Geetakinnu.com. Geetakinnu.com में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं एक मीठा नाश्ता जिसे आप breakfast में खा सकते हैं, शाम को भूख लगे तो खा सकते हैं या फिर सफ़र में भी ले जा सकते हैं। ये दो तीन दिन आराम से चल जाता है, ख़राब नहीं होता है, बहुत ही टेस्टी बनता है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे बनाने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद आपको एक बेल आइकन दिखाई देगा जिसे आपको ज़रूर क्लिक करना है ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। तो मैं आपको इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ क्या क्या चाहिए। ये मैंने लिया है एक कप मैदा, थ्री फोर्थ कप मैंने यहाँ पर बूरा लिया है। आप नॉर्मल चीनी भी ले सकते हैं जो दाने वाली चीनी होती है। एक बड़ा कप मैंने यहाँ पे दूध लिया है, ये गुनगुना दूध है। टू टेबलस्पून के करीब मैंने ये घिसा हुआ नारियल लिया है जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। वन टेबलस्पून किशमिश, वन टेबलस्पून बादाम लिए हैं जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। वन टेबलस्पून काजू, इसे भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। चार पांच हरी इलायची जिसके मैंने दाने निकाल लिए हैं। वन टीस्पून सौंफ। सबसे पहले हम बैटर तैयार करेंगे, उसके लिए मैंने ये बाउल लिया है, इसके अंदर हम मैदा ऐड करेंगे, नारियल ऐड कर देंगे जो हमने ग्रेट करके रखा है, किशमिश, बादाम, काजू, पिसी हुई चीनी। आप चाहे तो नॉर्मल चीनी भी ले सकते हैं जो हम दाने वाली चीनी यूज़ करते हैं, इलायची, सौंफ। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध ऐड करेंगे और एक मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर तैयार करेंगे। एक साथ सारा दूध नहीं ऐड करना है, थोड़ा-थोड़ा करेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये देखिए, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। ये मेरा इतना दूध बच गया है, इसे हम बाद में इस्तेमाल करेंगे, नहीं तो अभी कर डाल देंगे तो बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा, इसलिए मैं अभी नहीं डाल रही हूँ। ये देखिए, ये मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर हमारा रेडी हो गया है। अब इसे हम ढककर दो से तीन घंटे के लिए रख देंगे ताकि ये सेट हो जाए। दो तीन घंटे हो चुके हैं, खोल लेते हैं। ये देखिए, ये काफ़ी थिक हो चुका है। अब इसमें हम बचा हुआ दूध ऐड करेंगे क्योंकि पहले से थिक हो गया है। ये मैंने सारा दूध ऐड कर दिया। तो आपको ध्यान रखना है कि कितना दूध ऐड करना है, क्योंकि हमें मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए। ये देखिए, ये मैंने इस तरह का बैटर तैयार किया है। अब हम ऑयल गरम कर लेंगे। ये मैंने ऑयल गरम कर लिया है। इसे मीडियम हॉट करना है, बहुत ज़्यादा तेज़ गरम ना करें। बीच में हम थोड़ा-थोड़ा इस तरीके से स्पून से बैटर डालेंगे और थो-, आ, आप थोड़ी देर में देखेंगे कि ये ऊपर आ जाएगा। ये देखिए, ये ऊपर आ जाता है अपने आप ही। और आपको इसके लिए नॉन स्टिक कढ़ाई लेनी है, नहीं तो नीचे चिपक जाता है। तो यहाँ पे मैंने नॉन स्टिक कढ़ाई का यूज़ किया है। इसे पलट देते हैं और इसे लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। मैं दूसरा भी डाल देती हूँ। बहुत ज़्यादा ना भरे, नहीं तो शेप ख़राब हो जाती है और अच्छे से फ्राई भी नहीं हो पाते हैं। इन्हें हमें लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी नहीं करना है, ये सॉफ्ट ही रहते हैं। ये देखिए, मैं इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर रही हूँ। ये देखिए, पीछे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, आगे से हल्के हल्के। तो हमें इसी तरह का इन्हें फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है। इन्हें प्रेस करके हल्का सा इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकाल देंगे। ये देखिए, ये देखिए, मैंने इन्हें टिश्यू पेपर पे निकाल लिया है ताकि टिश्यू पेपर इसका एक्स्ट्रा ऑयल एब्जॉर्ब कर ले। तो हम दूसरा भी निकाल लेते हैं, इसका भी मैं ऑयल निकाल देती हूँ थोड़ा सा दबा के। इसे भी टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे। अब हम बाकी के भी डालते हैं।
ये देखिए, एक बार में मैं दो डाल रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो अच्छे से फ्राई नहीं हो पाएंगे। ये देखिए, ये अपने आप ही ऊपर आ जाते हैं। इन्हें हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। ये मैंने थोड़ी सी जगह बना के तीसरा भी डाल दिया, पर इससे थोड़ी शेप ख़राब हो जाती है। ये देखिए, हमारे दो पहले वाले फ्राई हो चुके हैं। इसका ऑयल निकाल लेती हूँ मैं एक्स्ट्रा, इस तरीके से हल्का हल्का दबा कर। ये देखिए, हमारे बाकी के भी तैयार हो गए हैं। इन्हें हम मालपुए कहते हैं। ये बिना चाशनी वाले मालपुए हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। ये देखिए, इसी तरीके से हम बाकी के भी सारे फ्राई कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बनाना भी बहुत आसान है। आप इन्हें दो से तीन दिन आराम से स्टोर करके रख सकते हैं, सफ़र में ले जा सकते हैं। ये ख़राब नहीं होते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। आप इन्हें breakfast में खाइए, शाम के नाश्ते में खाइए, कभी भी खा सकते हैं और दो तीन दिन आराम से चल जाते हैं। ये देखिए, हमारे जो मालपुए हैं वो बिल्कुल रेडी हो गए हैं। बहुत ही बढ़िया मालपुए बने हैं, बहुत ही टेस्टी हैं। आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बनाना बहुत ही आसान है। तो इन्हें बनाने से पहले मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें, मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।